बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज मैं बना रही हूँ Daal chawal जो कि बहुत ही सिंपल रेसिपी है और बहुत ही टेस्टी तैयार होते हैं। तो आइए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दाल तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने एक कप मसूर की दाल ली है और आधा कप मैंने मूंग की दाल ली है। मसालों मैंने लिया है वन टीस्पून नमक, वन टीस्पून सुरख मिर्च पाउडर, हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, वन एंड हाफ़ टी स्पून बारीक चॉप किया हुआ लहसुन लिया है। अब दालों को अच्छी तरह से वॉश कर लेंगे। अब एक डेगची में ढाई गिलास पानी लिया है, इसको बॉयल होने के लिए रख दिया है। पानी में जैसे ही उबाल आ जाए तो इसमें हम तमाम मसाले शामिल कर देंगे। और साथ ही इसमें लहसुन शामिल कर देंगे। आधा लहसुन हम इसमें शामिल करेंगे और आधा जो है वो तड़के के लिए बचा के रख देंगे। अब इसमें धुली हुई दालें शामिल कर देंगे। और अब इसको तकरीबन 20 से 25 मिनट तक के लिए पकने के लिए रख देंगे। जब तक हमारी दाल तैयार होती है हम तड़का तैयार कर लेंगे। उसके लिए मैंने एक टमाटर लिया, उसको बारीक चॉप कर लिया। एक अदद प्याज लिया, उसको बारीक चॉप कर लिया। दो अदद हरी मिर्चें ली हैं, उसको चॉप कर लिया। हरा धनिया लिया, उसको बारीक चॉप कर लिया। एक टीस्पून ज़ीरा लिया है और बाकी का बचा हुआ लहसुन जो है वो लिया है। अब एक फ्राई पैन में पाँच टेबल स्पून ऑयल गरम किया है, इसमें प्याज बारीक कटी शामिल कर दिए। प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे। यहाँ पर मैं प्याज को जो है वो अलग से निकाल लूँगी। अगर आप चाहें तो इसमें ही रहने दें और इसी को कंटिन्यू कर लें। और बाकी के ऑयल में मैंने ये बचा हुआ जो लहसुन था वो शामिल किया है। लहसुन को हल्का सा फ्राई करेंगे, जैसे ही इसका कलर चेंज होने लगेगा तो हम इसमें ज़ीरा शामिल कर देंगे। इसको ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है। अब ज़ीरा चटकने लग गया है, इसमें हम हरी मिर्चें शामिल कर देंगे और साथ ही इसमें बारीक कटे हुए टमाटर शामिल कर देंगे। और अब इसको ढककर दो मिनट के लिए पकाएंगे ताकि टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएं। अभी टमाटर जो है हमारे सॉफ्ट हो गए हैं। इसको हम चम्मच की मदद से दबा के और इसका पेस्ट सा बना लेंगे और इसको एक से दो मिनट मज़ीद पकाएंगे।
और अब ये इसका ऑयल अलग होने लग गया है, तड़का हमारा तैयार हो गया है। अब हम दाल को देखेंगे, दाल हमारी तैयार हो गई है। अब इसमें ये फ्राई की हुई प्याज शामिल करेंगे और ये इसमें तड़का जो हमने तैयार किया है वो इसमें शामिल कर देंगे। और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। दाल जो है बहुत ज़्यादा थिक नहीं रखनी है, चावलों के साथ दाल जो है वो पतली ही इस्तेमाल होती है। अब ये दाल हमारी तैयार हो गई है, इसको डिश आउट कर लेंगे और ऊपर से ये तली हुई प्याज इसमें शामिल कर देंगे। हरा धनिया और हरी मिर्चों से इसको गार्निश कर लेंगे। और अब हम चावल तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने वन एंड हाफ ग्लास चावल लिए हैं, बासमती राइस लिए हैं मैंने। एक अदद प्याज लिए बारीक कटी हुई, एक अदद टमाटर लिया है बारीक कटा हुआ, तीन से चार हरी मिर्चें ली हैं जिनको मैंने दरमियान से कट लगा लिया है। वन टीस्पून ज़ीरा लिया है, सफ़ेद ज़ीरा, और एक स्टिक दालचीनी के लिए, और नमक लिया है वन टेबल स्पून। चावलों को पानी में भिगो के रख देंगे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट तक। अब एक देगची में क्वार्टर कप से कम जो है वो ऑयल लेंगे। ऑयल जैसे ही गर्म हो जाए इसमें प्याज शामिल कर देंगे। और इसमें दालचीनी की स्टिक शामिल कर देंगे। और प्याज को लाइट ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। और ये प्याज हमारी फ्राई हो गई है, इसमें से थोड़ी सी प्याज मैंने ऊपर से गार्निशिंग के लिए निकाल ली है। अब इसमें ज़ीरा ऐड कर देंगे और साथ ही इसमें टमाटर शामिल कर देंगे।
और अब इसमें हरी मिर्च शामिल कर देंगे। हरी मिर्चों को आप चाहें तो आप काट कर भी शामिल कर सकते हैं। और अब इसमें नमक शामिल कर देंगे। अब इसको ढककर थोड़ी देर पकाएँगे ताकि टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो जाएँ। अब ये टमाटर जो है वो सॉफ्ट हो चुके हैं। इनको चम्मच की मदद से दबा लेंगे। और ये हमारा मसाला जो है वो तैयार हो गया है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने वन एंड हाफ़ ग्लास चावल लिए थे, उसे डबल क्वांटिटी में पानी इसमें जाएगा। तो मैं तीन ग्लास पानी इसमें शामिल कर रही हूँ। अब यहाँ पर नमक चख लेंगे। अगर नमक कम होगा तो हम इसमें और ऐड कर सकते हैं। और अब इसको ढककर बॉयल होने तक पकाएँगे। जैसे ही पानी में उबाल आ जाएगा तो हम इसमें पहले से भिगोए हुए चावल जो हैं वो शामिल कर देंगे। अब इसमें चम्मच चलाकर और इसको ढककर पकने के लिए रख देंगे। ढक्कन फुल बंद नहीं करना। और उसको दरमियान में चेक करते रहना है। अब जब इसमें पानी बहुत कम रह जाए, बिल्कुल हल्का सा तो इसको हम दम पर लगा देंगे। तकरीबन 12 से 15 मिनट इसको दम पे लगाया है और ये चावल जो है हमारे तैयार हो गए। और ये देखिए कितने खिले हुए चावल बने हैं। और ये देखिए बिल्कुल गले हुए चावल बने हैं। अब हम इसको डिश आउट करते हैं। ऊपर से हमने प्याज इसमें शामिल कर दिए चावलों पे। और ये हमारी दाल भी तैयार है। अब हम इसको सर्व करेंगे मिक्स अचार के साथ, रायते के साथ और सलाद के साथ। और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको पसंद आएगी। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।